अत्मा गांधी के इच्छा के अनुसार कॉंग्रेस न होती तो क्या होता लोग तंत्रप परिबाज़वाद से मुक्तव होता खारत विदेशी चस्मे के बजाए स्वदेशी संकल्पों के रास्ते पर चांदा अगर कॉंग्रेस न होती तो इमर्जंसी का कलंकना होता अगर कॉंग्रेस नहोती तो दसकों तक करप्शन को संस्थागत बनाकर नहीं रखा जाता अगर कॉंग्रेस नहोती तो जातिवाद और छेत्रवाद कि खाई इतनी गहरी नहोती अगर कॉंग्रेस नहोती तो सीखों का नर्शंहार नहोता सालों साल पंजब आतं की आग में नजलता अगर कॉंग्रेस नहोती तो कश्बीर के पंडितों को कश्बीर छोड़ने की नौबत नहोती अगर कॉंग्रेस नहोती तो देश के सामान में मानवी को घर कर शड़क बिजली पानी साउचानाय मौल सुमी दाओं के लिए इतने सालों तक इंतिजार नगरना परता